नमस्कार आप देख रहे हैं क्राइमी स्टोरी मैं हूँ हेमन्द गुपता पेश है अब तक की खास ख़बरे उत्रखण पुलिस मैंक में मिशन महावरत को सोशल मीडिया के जरिये हावा देने वाले एक शक्स को दून पुलिस ने रायपूर इलाके से गिरफतार कर लिया है गिरफतार व्यक्ति एक प्राइविट स्कूल में पढ़ाने वाला शिक्षक बताया जा रहा है पुलिस मुख्याले से प्रात जानकरी का अनुसार मिशन आकरोस के दोरान भी इस व्यक्ति को पुलिस ने विकास नगर इलाके से गिरफतार किया था एडीज एशोक कुमार ने बताया कि मिशन मावरत को उपजाने वाले सभी संदिक्दों पर पुलिस और कोफिया टीम नजर बनाये हुए है यदि कोई बाहरी व्यक्ति सक्री रूप से इसमें पया जाता है तो पुलिस रासुका समेथ कई कटोर कानुनों का प्रयोग करने में शक्षम है मामले की जानकरी देते हुए एडीज एशोक कुमार ने बताया कि पुलिस को सूचना मिली की एक यूवक कई दिनों से सोचली मीडिया के माद्यम से मीशन मावरत के मैसेज फारवर्ड कर रहा है मामले की परताल की गई तो आरोपी व्यक्ति की पहचान राकेस तोमर निवासी कालसी की रूप में हुई पुलिस ने सर्विसनलाज टीम की मदद से आरोपी को रायपूर्थाना इलाके में इस्तित आईटी पार्क से गिरफतार कर लिया गिरफतार आरोपी कालसी में प्राइविट स्कूल चलाता है आरोपी से जब पुलिस ने पूछतार की तो उसने बताया की वह दो बार पुलिस में बर्ती में ऐसे फल रहा उसके कुछ साते पुलिस में नोकरी करते हैं पुलिस में बर्ती ना होने पर उसने विज़दरो फेलाने का सन्देश परसारित किया है क्राइम इस्टोरी के लिए बिरो रिपोर्ट देरदून और वो हमारी एक वरकार से पहचान है तो उसको हम कभी नहीं खोने देंगे उपनल करमचारी महसंग ने अपनी तीन सुत्रिय मांगों को लेकर आज से परदेश भर में दो दिर से हर्टाल शुरू कर दी है परदेश भर में 24,000 उपनल करमचारी की हर्ताल से पूरा सरकारी सिस्टम गड़ बढ़ा गया है अस्पतालों में काम परभावित हुआ है परदेश भर में उत्राफंट पूर्वस्यानिक कल्यान निकम लिमेटेड उपनल के तहत 24,000 करमचारी आउट्सोर्सिंग में वस्ता के तहर विभिन विभागों में व्यवाएं दे रहे हैं इसमें हट तरह के करमचारी शामीर है वेतन विद्दी की मांग को लेकर करमचारी आज हटताल पर चले गए हैं हटताल का व्यापक असर देखने को मिला है उपनल करमचारी की हटताल के कारण मरीज पिश्किल में है तून मेडिकल कॉलेज अस्पताल में मरीजों को कई इस्तरवर परुशानी झेलनी पड़ी राजकेवा निगम कर्मियों को पहले ही साथवे वेतन कलाब दिया जा चुका है उपनल करमचारी महासंग का कहना है कि जड़ी सरकार ने उनकी मांगो पर विचार नहीं किया तो आने वाले दिन में वोन अनिश्कित काल हर्टाल पर भीच चले जाएंगे क्राइमी स्टोरी के लिए ब्योर रिपोर्ट धैरा दून हर्टाल पर है यदि सरकार दौरा इन दो दिनों के बाद भी उपनल करमचारियों की मांगों के हीतों में कोई कदम नहीं उठाय जाता है तो आने उपनल करमचारी महासंग को विवस होकर अनिश्चित काल हर्टाल के लिए बाद्ध्य होना पड़ेगा पूर्व विधायक राजकुमार की नेत्रवत में कांग्रेशी ने निगम में जमकर हंगामक करते हुए काहा कि दरादू नगर निगम में परिसीमन के लिए जो सिमा विस्ताल किया गया है वह गलत है इसमें वार्डों को गलत तरीके से जोड़ा गया है तो कई जगे गलत गंभीर विशे है लिहाजा सरकार इसे फिर से सही धंसे परिसीमन कर सही तरह से जोड़े खेर के कई वार्ड जो पहले से अपनी सही जगा पर थे वहां सरकार ने परिसीमन की सीमा गलत दिशा में जोड़ दी है जिसके चलते आज कंग्रेस कार्टाओं ने नगर आयुक्त क गहराव किया और वार्ड ओके परिसीमन पर फिर से पुनर विचास करने को कहा आपको बता दे कि शहर में निक्काय चुनाव के चलते तो वार्ड की सीमा विस्तार में फेर बदल कर दिया गया आज जिसके चलते विरोत परदर्शन किया गया क्राइम स्टोरी के लिए वियर पाड़ दिया और कई वार्ड को ऐसे खतम कर दिया है जिनका नामी आटा दिया है आज घंटा करवार्ड देख लिए उसको इननने बिल्कुल उसका नामी आटा दिया उसको चार बागों में बाड़ दिया है ऐसी बगश्टिक लोड़ी नहरु गुराम और आपका शेर बि पाड़िक लाब उठाने के लिए उसको काटा गया है और ऐसे ऐसी जगह काट दिया है जिससे को इसी पैर नहीं होता हम इसके विरोद में कोट भी जाने की त्यारी कर रहे है जब अगर इन्होंने सुनवाई नहीं कि